हेलो, नमस्कार दोस्तों। जैसा कि हम सभी जानते हैं, उत्तर प्रदेश में काफ़ी अच्छे काम चल रहे हैं। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में माननीय श्री मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के अथक अथक प्रयास से राम मंदिर का निर्माण भी होने जा रहा है। काफ़ी अच्छे अच्छे काम चल रहे हैं उत्तर प्रदेश में। लेकिन मित्रों, कहीं ना कहीं हम लोगों से यह चूक हो जा रहा है या भूल हो जा रहा है कि हम यातायात के नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं और सड़क दुर्घटना इससे काफ़ी ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है। मित्रों, आप लोगों को यही संदेश देना है कि देखिए किस प्रकार से हम यातायात यातायात के नियमों का उल्लंघन लगातार करते हैं और प्रशासन रोकती रहती है, टोकती रहती है, हमको याद दिलाती रहती है समय समय पर, लेकिन उसके बावजूद भी हम यातायात के नियमों का पालन नहीं करते हैं। तो आप सभी भाई, भाइयों, बंधुओं, मित्रों, माताओं, बहनों और सभी ड्राइवर बंधुओं से, सभी चालक बंधुओं से यह निवेदन है कि आप अपने घर से निकलें तो हेलमेट ज़रूर पहन करके निकलें और सुरक्षित रहें। स्पीड गाड़ी को अपने कंट्रोल में लेकर के चलाएँ। बहुत सारे ऐसे युवाओं को देखने को मिलता है कि वह गाड़ी का दम देखते हैं कि गाड़ी कितना भग रही है। तो इसका कोशिश आप लोग न करें कि गाड़ी कितना भग रही है। अरे वो तो मशीनरी चीज़ है, जितना हम भगाएँगे उतना तेज़ वो भगेगी। मित्रों, साथियों, फिर से आप लोगों से अनुरोध है कि हेलमेट पहन करके ही सड़क पर चलें। अभी हम एक सड़क के किनारे खड़े थे तो हमारे मन में यह विचार आया कि यह वीडियो को बनाया जाए और आप लोगों तक शेयर किया जाए, ताकि हम माननीय श्री मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के विचारों को सकारात्मक तरीके से साकार कर सकें और हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी जिस प्रकार से लगातार निरंतर ऊंचाइयों को छू रहे हैं, वैसे ही हम सब मिल कर के उनका, उनके साथ चलने का प्रयास करें और घर से बाहर निकलने से पहले एक बार हेलमेट ज़रूर पहन लें। जय हिंद, जय भारत। इस वीडियो को अच्छे से देखें और अपने अंदर यह बदलाव लाने का प्रयास करें।
हेलो, नमस्कार दोस्तों। जैसा कि हम सभी जानते हैं, उत्तर प्रदेश में काफ़ी अच्छे काम चल रहे हैं। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में माननीय श्री मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के अथक अथक प्रयास से राम मंदिर का निर्माण भी होने जा रहा है। काफ़ी अच्छे अच्छे काम चल रहे हैं उत्तर प्रदेश में। लेकिन मित्रों, कहीं ना कहीं हम लोगों से यह चूक हो जा रहा है या भूल हो जा रहा है कि हम यातायात के नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं और सड़क दुर्घटना इससे काफ़ी ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है। मित्रों, आप लोगों को यही संदेश देना।